नमो नारायण, जय महाकाल, जय माँ बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कि जो भी लोग भगवान भैरव की पूजा करते हैं उनके साथ ये चार पांच शक्तियां निश्चित ही अपने आप चलती हैं या उनके साथ हो लेती हैं, उनका उन्हें सानिध्य प्राप्त होता है। जब भी बात भगवान भैरव की आएगी तो दो भैरव को तो आप लोग सहसा ही जानते हैं, हर इंसान के मुंह पर एक जबान पर तो शब्द होगा ही होगा, काल भैरव, हर कोई जानता है, कालों के परे, ठीक है। दूसरे भैरव हैं बटुक भैरव। बटुक बाल स्वरूप है, छोटे से सात आठ साल के गृहस्थ लोग आराम से बटुक भैरव की पूजा कर सकते हैं, सफलता प्राप्त कर सकते हैं, सिद्धियां प्राप्त कर सकते हैं। और एक बात आप जान लीजिए कि जितने ही ये छोटे स्वरूप हैं भगवानों के, वो ही ज्यादा पावरफुल हैं। जैसे बटुक भैरव, जैसे माँ मेलदी, और जैसे आप सोडसी को ले सकते हैं, सोलह साल की, बहुत ही खतरनाक राज राजेश्वरी, सभी चीजों में निपुण। तो बच्चे कैसे होते हैं, हठीले भी होते हैं, जल्दी आने में आ जाए तो मान जाए और ना माने तो फिर नहीं माने, कुछ भी आप कर लो, कितना भी लालच दे लो। तो इस तरीके से पावरफुल होते हैं, ठीक है। अब ये तो आपको समझ में आ गया कि अच्छा, कई कई जगहों में एक बात और भी है, विवाद होता है, कोई कहता बावन भैरव हैं, कोई कहता चौसठ भैरव हैं, लेकिन टोटल एक्चुअली में चौसठ भैरव हैं, क्योंकि सबसे पहले जो बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध आठ भैरव हैं तंत्र के, वो अष्टांग भैरव हैं, चंड भैरव, रुरु भैरव, क्रोध भैरव, उन्मात भैरव, कपाल भैरव, भीषण भैरव और संहार भैरव हैं। अब इन भैरवों के आठ रूप है, तो आठ अट्ठे चौसठ, तो सीधा सीधा है, चौसठ भैरव हो गए। और इसका एक तरीका ये भी है निकालने का, जब चौसठ योगिनियां हैं तो भैरव बावन कैसे हो सकते हैं? सभी योगिनियों की शादी भैरवों से की गई थी, जैसे भगवान शिव की शादी मां पार्वती से की गई है। तो इसी प्रकार से चौसठ भैरव हैं। अगर आप चाहें तो मैं चौसठ भैरवों के नाम भी आपको बता सकता हूं, गिना सकता हूं, आप चाहे तो काउंट कर लेना। कल को कोई और वीडियो बनाएगा और फिर इसके बाद आप सोचेंगे कि गुरुजी आधा अधूरा ज्ञान दे रहे हैं या कहीं कहीं पर बावन भैरव बताया गया, ये कुछ और बता रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो अब अपनी बात को साबित करने के लिए कि मेरे साथ जो लोग जुड़े हैं सिर्फ उनके लिए मैं वीडियो बना रहा हूं कि कल को ऐसी बात ना आए, इसलिए मैं इन भैरवों का नाम भी ले लेता हूं, आप गिन लीजिएगा। असितांग विशालाच, मार्तंड, मोदक प्री, टोटल चार हो गए हैं। स्वच्छंद, विघ्न संतुष्ट, खेचर और सचाचर, सच राचर, ठीक है। इसके बाद रुद्र कोड द्रंष्ट, जटाधर, विश्वरूप, विरूपाक्ष, नान रूपधर, पर वज्रहस्त, महाकाय, चंड, प्रलयांतक, भूमिकंप, नीलकंठ, विष्णु, कुलपालक, मुंडपाल, कामपाल, क्रोध, पिंग, लेक्षण, अभ्ररूप, धरापाल, कुटिल, मंत्रनायक, रुद्र, पितामह, उन्मत्त, बटुनायक, शंकर, भूत वैताल, त्रिनेत्र, त्रिपुरांतक, वरद, पर्वतावास, कपाल, शशिभूषण, हस्ती, चर्मांबरधर, योगीश, ब्रह्म राक्षस, सर्वज्ञ, सर्वदेवेश, सर्वभूत हृदयस्थिता, भीषण, भयहर, सर्वज्ञ, कालाग्नि, महारौद्र, दक्षिण, मुखर, अस्थिर, संहार, अतिरिक्तांग, कालाग्नि, प्रियंगर, घोरनाद, विशालाक्ष, दक्ष और संस्थित योगी। आप गिन लीजिए जितने मैंने नाम लिए हैं, स्लो करके गिन लेना, लिख लेना, आप देखिए चौसठ भैरव होंगे। तो खैर, अब जिसको जो बनाना है बनाए, लेकिन जो लोग मुझसे जुड़ रहे हैं उनको बताना मेरा काम था। भगवान भैरव बहुत ही शक्तिशाली हैं। भगवान भैरव शनि और राहु केतु सभी के ऊपर रूल करते हैं। तंत्र शास्त्र में जब भी नाम सबसे पहले लिया जाता है तो तीन देवताओं का नाम सबसे सर्वोपरि है, इसमें कोई शक नहीं है। पहला महाकाली, दूसरा भगवान भैरव, तीसरा हनुमान जी। ये नाम हमेशा लिया जाएगा और उसके बाद निम्न स्तर के बहुत सारे शक्तियां आती हैं जिसमें ब्रह्म राक्षस, यक्षिणी, हाकनी, डाकनी, अपरा डाकनी सब कुछ शामिल है। उतना ज्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं, आप सभी लोग जानते हैं। तो इस तरीके से भगवान भैरव का नाम हमेशा ऊपर लिया जाएगा। आप में से कई लोगों के घर के भैरव कुल देवता भी हो सकते हैं। भगवान भैरव बहुत ही शक्तिशाली हैं। आप जिस भैरव को चाहें उस भैरव को आप पूछ सकते हैं, लेकिन भगवान भैरव की साधना कभी भी घर में नहीं होती है, क्योंकि हमेशा शुद्धता का विशेष ध्यान दिया जाता है। भगवान भैरव का अलग भोग होता है, भोग लगता है। आपको रूल्स रेगुलेशन अपनाने पड़ेंगे और ये सारी साधनाएं भगवान भैरव की तंत्र में आ जाती हैं। वाम मार्गी साधनाएं हैं, इसके नियम और कानून ज्यादा है और ये आपको करने भी पड़ेंगे अगर आपको कुछ चाहिए, क्योंकि अगर आपको कुछ चाहिए नहीं है तो आप नॉर्मल वैदिक पूजा पाठ करके भी अपना काम चला सकते हैं। लेकिन जब आप तंत्र में आते हैं तब निश्चित ही आप कुछ सोच के आते हैं कि मुझे मनोकामना करनी है, तो उसके हिसाब से फिर आप अपना काम करते हैं।
तो इस तरीके से होती है। तो जो भी इंसान भगवान भैरव की सच्चे मन से पूजा अर्चना करता है, रात्रि में ये पूजा सूर्य ढलने के बाद हमेशा होती है, है ना, काले कपड़े पहन के होती है। भगवान भैरव उसको सभी प्रकार की सिद्धियां देते हैं, हर प्रकार से रक्षा करते हैं। भूत भविष्य की घटनाएं उसे पता चल जाती है, वो इंसान शक्तिशाली हो जाता है। और इसी के साथ आप एक चीज जान लीजिए कि जहां पर भी भगवान भैरव का नाम लिया जाता है वहां पर अपने आप माता काली जुड़ जाती है, तो ये एक शक्ति जुड़ जाती है। जहां पर भी माता काली जुड़ेंगी वहां पर भगवान भोलेनाथ अपने आप जुड़ जाएंगे, तो ये तीसरी शक्ति जुड़ गई। और जहां पर भगवान भोलेनाथ जुड़ेंगे वहां पर ऑटोमेटिक माँ दुर्गा जुड़ जाएंगी, चौथी शक्ति हो गई। और जहां पर माता दुर्गा होगी वहां पर उनके भाई अपने आप भगवान विष्णु जुड़ जाएंगे, पांचवी शक्ति हो गई। और जहां पर विष्णु भगवान जुड़ेंगे वहां पर अपने आप प्रभु श्री राम के अनन्य कोटि भक्त श्री hanuman जी जुड़ जाएंगे, छठी शक्ति जुड़ गई है। तो इस प्रकार से शक्तियां जुड़ती चली जाती हैं। ऐसा कोई तंत्र में कोई साधक नहीं होगा जो भगवान भैरव को पूछता हो तो माता काली साथ ना चलती हो, और अगर माता काली की पूजा होती है भगवान भैरव ना चलते हो। आप देखिए, आप खुद इसके साक्षी हैं कि जहां जहां पर भी पीठ होगा वहां पर भैरव जरूर विराजमान होंगे, और जहां पर काशी के कोतवाल भैरव होंगे वहां पर माता काली भी होंगी, इसमें कोई शक नहीं है। एक दूसरे की सम्मिलित शक्तियां हैं, एक आदि शक्ति है, एक आदि काल है। भगवान भोलेनाथ हैं, एक महाकाली है, एक महाकाल है। भगवान भैरव की जो भी इंसान पूजा करता है उसको भूत बाधा कभी भी नहीं सताती है। ऐसा इंसान हर प्रकार की सिद्धियां पाता है, शक्तियां पाता है। दुश्मन उसके आगे घुटने टेक देते हैं, राजनीति में वो झंडे गाड़ देता है, नौकरी पेशा बिजनेस सब में वो तरक्की करता चला जाता है, भाग्य उसका साथ देता है, किस्मत उसकी बदल जाती है, और जो भी बोलता है वो हो जाता है। श्राप दे तो श्राप लग जाए, अच्छा बोले तो अच्छा लग जाए। तो इस प्रकार से इतनी शक्तियां भगवान भैरव के साधक के साथ जुड़ती हैं। तो किस लिए आप उदास हैं और किस लिए परेशान हैं, क्यों समय वेस्ट कर रहे हैं? बस भगवान भैरव की पूजा अर्चना करें। अगर आपके पास एक बाहर कोई भी ऐसा स्थान है, आप भैरव पूजा कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप सिंगल हैं तो भी आप भैरव पूजा कर सकते हैं। अगर आप गृहस्थ जीवन से जुड़ गए हैं तो फिर आप बटुक भैरव की पूजा घर में कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसीलिए भैरव के अलग-अलग रूप है। भगवान भैरव सभी को सभी प्रकार की सिद्धियां और मनोकामना दें, यही मैं चाहता हूं। और इसी के साथ मैं आपसे इजाजत लेता हूं। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा जरूरतमंद लोगों के पास पहुंच पाए। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा और भगवान भैरव आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। माता बगलामुखी आपको हर प्रकार की खुशियां दे। जय माता दी, नमो नारायण, जय महाकाल, जय माँ बगलामुखी।